नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर। मेट्रो रेल सुरक्षा आयुक्त सीएमआरएस जनक कुमार गर्ग और उनके अधिकारियों ने पिछले तीन दिनों से सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन तक महा मेट्रो nagpur के रीच फोर के तहत विभिन्न कार्यों का निरीक्षण किया। रविवार को निरीक्षण के अंतिम दिन गर्ग ने मेट्रो के पूरे संचालन पर संतोष व्यक्त किया। 18 फरवरी से 3 दिन तक टीम ने मेट्रो ट्रेन और ट्रॉली के माध्यम से इस मेट्रो लाइन पर पूरे प्रोजेक्ट का निरीक्षण किया। यात्रा के दौरान रोलिंग स्टॉक के परीक्षण और निरीक्षण के हिस्से के रूप में सभी अधिकारियों ने 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा करने वाली मेट्रो ट्रेन में यात्रा की। सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन के बीच लाइन की कुल लंबाई 8.3 किलोमीटर है। सीएमआरएस टीम ने विभिन्न मेट्रो स्टेशनों पर यात्रियों के लिए आवश्यक विभिन्न सुविधाओं की भी समीक्षा की। टीम ने अप और डाउन लेन पर क्रॉसिंग से संबंधित विभिन्न तकनीकी पहलुओं का अवलोकन किया। उन्होंने वरिष्ठ नागरिकों, महिलाओं और विकलांग यात्रियों के लिए लिफ्ट, एस्केलेटर और अन्य सुविधाओं तथा उपकरणों की भी समीक्षा की। पर्यावरण संरक्षण कानून 1986 के अनुसार पर्यावरण मंत्रालय की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार राज्य सरकार द्वारा रेत घाट नीलामी की नीति में परिवर्तन किया गया, जिसे चुनौती देते हुए नीलामी में हिस्सा लेने के इच्छुक कुछ कंपनियों और लोगों की ओर से हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई। याचिका पर सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार एवं अन्य को नोटिस जारी किया था, चूँकि 21 फरवरी से नीलामी शुरू होनी थी, अतः अदालत ने इसके पूर्व जवाब दायर करने को कहा था, किंतु कुछ समय प्रदान करने का अनुरोध सरकार की ओर से किया गया। सरकारी वकील की ओर से बताया गया कि नीति में परिवर्तन क्यों किया गया, इसे लेकर 23 फरवरी तक जवाब दायर किया जाएगा, जिसके बाद न्यायाधीश नितिन जामदार और न्यायाधीश अनिल पानसरे ने समय प्रदान कर सुनवाई स्थगित कर दी। याचिकाकर्ता की ओर से advocate Shrirang Bhandarkar, advocate Devendra Chauhan, advocate Vishwas Kukde और सरकार की ओर से सहायक सरकारी वकील एन एस राव ने पैरवी की। खेल आदि को बढ़ावा देने के लिए कामठी स्थित ड्रैगन पैलेस के पास ओगावा सोसाइटी को 10 एकड़ से अधिक की जमीन लीज पर आवंटित की गई थी, किंतु बाद में अचानक लीज रद्द किए जाने को चुनौती देते हुए विभागीय आयुक्त के पास अपील दायर की गई थी। हालांकि अपील पर सुनवाई कर विभागीय आयुक्त की ओर से भी पहले लीज रद्द किए जाने के आदेश पर रोक लगा दी गई थी, किंतु बाद में रोक हटाई गई, जिसके खिलाफ विभागीय आयुक्त के समक्ष अपील दायर की गई, जिस पर किसी तरह का फैसला नहीं किया गया। अतः हाई कोर्ट में ओगावा सोसाइटी के अध्यक्ष सुलेखा कुंभारे की ओर से याचिका दायर की गई। याचिका पर सुनवाई के बाद न्यायाधीश रोहित देव ने विभागीय आयुक्त की ओर से अपील पर सुनवाई होने तक आवंटित जमीन की लीज रद्द किए जाने पर लगाई रोक जारी रखने के आदेश दिए। याचिकाकर्ता की ओर से advocate D R Khapre, advocate Adil Mirza और सरकार की ओर से एडवोकेट के एल धर्माधिकारी ने पैरवी की।
आगामी मनपा चुनाव की तैयारियों में भाजपा जुट गई है। उसकी मंडल निहाय बैठकों का दौर भी शुरू हो गया है, जिसमें पार्टी के वरिष्ठ नेता, पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं को पार्टी की रणनीति समझा रहे हैं। पूर्व nagpur में सभी प्रभागों में विधायक कृष्णा खोपड़े बैठक ले रहे हैं। रविवार को छह प्रभागों में बैठक लेकर उन्होंने मार्गदर्शन किया। क्वेटा कॉलोनी स्थित पाटीदार स्कूल में हुई पदाधिकारियों, प्रभाग प्रमुख, बूथ प्रमुखों की बैठक में उन्होंने कहा कि पूर्व nagpur में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस की बदौलत करोड़ों का विकास कार्य हुआ है। नागरिकों को मालिकी हक के पट्टों का वितरण किया गया है। अस्सी फ़ीसदी सीमेंट रास्ते बन गए हैं। जनता सब देख रही है। कोरोना काल में कार्यकर्ताओं ने निस्वार्थ भाव से दिन रात सेवा की। भाजपा के पदाधिकारी व कार्यकर्ता 24 घंटे जनता की समस्या का निदान करने व मदद के लिए उपलब्ध रहे। इसका सुफल मनपा चुनाव में जनता भाजपा को देगी। पूर्व विधायक अनिल सोले ने कहा कि संगठन में हर कार्यकर्ता प्रमुख है, लेकिन उन्हें कुछ बातों को सोच समझकर ही करना चाहिए। जिले में कोरोना की लहर अंतिम सांस ले रही है। हालाँकि मरीजों की मौतों का सिलसिला अब भी जारी है। रविवार को जिले में कोरोना के दो मरीजों की मौत हुई है, जबकि तीन सौ उनसठ कोरोना मरीजों को अस्पताल से छुट्टी भी मिली है। इसके साथ ही एक दिन में 6,333 सैंपलों की जांच में छियासी लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अब शहर में 1255 एक्टिव मामले शेष है। एक दिन में मिले छियासी नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के तिरालीस पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के 36 तथा जिले से बाहर के सात पॉजिटिव इनमें शामिल हैं। भले ही शहर में कोरोना के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले 24 घंटे में nagpur जिले में तीन सौ उनसठ मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के 207 मरीज और nagpur ग्रामीण के एक सौ बावन मरीजों का समावेश है। जिले में मौजूद 1255 एक्टिव मामलों में nagpur शहर के 827 मामले व nagpur ग्रामीण के चार सौ उनतालीस मामलों का समावेश है। nagpur शहर कांग्रेस अध्यक्ष विकास ठाकरे के मार्गदर्शन में मध्य nagpur के युवा नेता ब्लॉक अध्यक्ष मोतीराम मोहाड़ीकर के नेतृत्व में छत्रपति शिवाजी महाराज को विनम्र अभिवादन कर कांग्रेस कार्यकर्ताओं द्वारा वरिष्ठ नागरिकों में चश्मों का वितरण किया गया। मध्य nagpur युवा नेता मोहाड़ीकर ने बताया कि जिस तरह छत्रपति शिवाजी महाराज ने एकता की ताकत दिखाकर दुश्मनों को सबक सिखाया था, उसी तरह कांग्रेस कार्यकर्ताओं की ताकत से महानगर पालिका में कांग्रेस का महापौर बनेगा। इस कार्यक्रम में प्रमुख रूप से पूर्व उप महापौर अन्नाजी राउत, नगर सेवक रमेश पुणेकर, महेश श्रीवास, गणेश साहू, उषा खरबीकर, रमेश निमजे, ताराचंद बारापात्रे, किशोर श्रीरपुरकर, विजया ताजने, रुपेश लोखंडे, राहुल खापेकर, सुकेश निमजे, गंगाधर बांधीकर, दीनानाथ खरबीकर, शंकर रणदीवे, रोशनी निखारे, प्रकाश लायसे, प्रवीण कांबळे, अक्षय डोरलीकरे, गंगाधर पराते, ईश्वर घोराडकरे, अमर सिंह धोसेले, सागर धुरियो, प्रकाश कुंटे, शेखर पौनीकरे आदि कांग्रेस पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे।
वैश्विक ई कॉमर्स कंपनियों की उल्लंघनकारी नीतियों और व्यावसायिक गतिविधियों और चीनी कंपनियों द्वारा भारत में डेटा सुरक्षा कानून के अभाव में आधुनिक प्रौद्योगिकी के ज़रिए कब्जा करने के मंसूबों का विरोध करने के लिए और जीएसटी कर प्रणाली की जटिलता पर गंभीर चर्चा करने के लिए देश के सभी राज्यों के 100 से अधिक शीर्ष व्यापारी नेता confederation of all India traders द्वारा आयोजित दो दिवसीय राष्ट्रीय व्यापारी सम्मेलन में आगामी 23-24 फरवरी को नई दिल्ली में शामिल होंगे। सम्मेलन का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी द्वारा किया जाएगा, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत, डिजिटल इंडिया तथा लोकल पर वोकल विजन को अधिक से अधिक अपनाने और स्वीकार करने पर अधिक ज़ोर देते हुए एक महत्वपूर्ण भाषण देगी। दो दिवसीय सम्मेलन में चालीस हज़ार से अधिक व्यापार संघों की भागीदारी के माध्यम से देश के आठ करोड़ व्यापारियों के बीच व्यापारियों के मुद्दों पर एक राष्ट्रीय आंदोलन शुरू करने की घोषणा भी की जाएगी। कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया और राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने इस सम्मेलन के बारे में विस्तृत जानकारी दी। शिक्षकों की गुणवत्ता जाँच पर चर्चा कर रही जिला परिषद प्रबंधन व प्रशासन गरीब छात्रों के योजनाओं के लाभ से वंचित होने से खुश नहीं है। हालाँकि शैक्षणिक सत्र अपने अंतिम चरण में है। आज भी कई जिला परिषद स्कूलों में अधिकांश छात्रों के पास नियमित पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध नहीं है। ये भी बात सामने आई है कि कई लाभार्थी छात्रों को समग्र शिक्षा अभियान के तहत उपलब्ध मुफ़्त यूनिफॉर्म योजना के तहत यूनिफॉर्म भी नहीं मिला है। सूत्रों के अनुसार उपकर कोष से इन सब का प्रावधान किया गया है। हालाँकि इस योजना से मौजूदा शिक्षण सत्र में किसी भी छात्र को यूनिफॉर्म या किताबें नहीं मिली है। अन्य पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों को यूनिफॉर्म उपलब्ध कराने के संबंध में जिला पंचायत की उपकर कोष से निधि उपलब्ध कराई गई है, लेकिन फिर भी इस योजना से मौजूदा शैक्षणिक सत्र में किसी भी छात्रों को यूनिफॉर्म नहीं मिला है। शिक्षकों की गुणवत्ता और दक्षता पर तो चर्चा ज़रूर हो रही है, लेकिन छात्रों के हित में अमल में लाई जा रही योजनाओं के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार अधिकारी गलत नीति अपना रहे हैं और उनकी लापरवाही साफ़ सामने आ रही है। इस वर्ष के गणतंत्र दिवस के अवसर पर एथलेटिक्स कोच रविंद्र टोंग को पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत द्वारा जिला खेल पुरस्कार प्रदान किया गया। इस समारोह में अलग अलग क्षेत्रों में उपलब्धियों के लिए कई मान्यवर विविध पुरस्कारों से नवाजे गए। टोंग की पुलिस वर्दी के कारण कई दर्शकों को लगा कि वे बहादुरी या उत्कृष्ट सेवा के लिए सम्मानित पुलिसकर्मियों में से एक है। पुलिस की वर्दी के पीछे दरअसल एक व्यक्ति के संघर्ष, महत्वाकांक्षा और सफलता की एक आकर्षक कहानी छिपी हुई है। टोंग पिछले पंद्रह वर्षों से रेशमबाग मैदान में एक एथलेटिक्स प्रशिक्षण अकेडमी चला रहे हैं। वे nagpur ग्रामीण पुलिस मुख्यालय के डॉग स्क्वाड में कार्यरत है और फिर भी वे nagpur के महत्वाकांक्षी युवा एथलेटिक्स को प्रशिक्षण देने के लिए सुबह शाम मेहनत करते हैं। उनके कई छात्र अब राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठित एथलीट बन चुके हैं। मशहूर एथलीट निकिता राउत उन्हीं छात्रों में से एक है। उन पर बीती चुनौतियाँ उनके छात्र पर न बीते और वे खेल के क्षेत्र में उत्तीर्ण हो, यही उम्मीद टोंग ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए जताई।
28 फरवरी को राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय राजीव गांधी विज्ञान और प्रौद्योगिकी आयोग के सहयोग से 10वें राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की मेजबानी करेगा। इस परियोजना के पीछे का उद्देश्य छात्रों के नए विचारों और उनके व्यावसायिक उपयोग के लिए अवसर प्रदान करना है। ऑफलाइन विज्ञान दिवस कार्यक्रम में कॉलेजों और विश्वविद्यालयों की सभी शाखाओं के छात्र भाग ले सकेंगे। साथ ही इस कार्यक्रम को दो हिस्सों में बांटा गया है। इनमें स्टार्टअप आइडिया प्रतियोगिता और स्व डिजाइन उत्पाद विज्ञापन प्रतियोगिता शामिल है। दोनों समूह के तीन विजेताओं को क्रमशः दस हजार रुपए, सात हजार रुपए और पाँच हजार रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए उम्मीदवारों को विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर पंजीकरण करना होगा। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 कार्यक्रम में कुलपति डॉक्टर सुभाष चौधरी, कुलपति doctor Sanjay Dudhe, registrar doctor Raju Hivse मुख्य अतिथि होंगे। आयोजन समिति में आईक्यूएसी के निदेशक डॉक्टर स्मिता आचार्य, निदेशक IIL doctor Rajesh Singh, dean of science and technology doctor Prashant Maheshwari, निदेशक परीक्षा एवं मूल्यांकन बोर्ड प्रफुल्ल साबले भी शामिल है।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।